In our last lecture we have started the requirement of DNA replication. और बेटा हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इसकी एंजाइम की रिक्वायरमेंट, जिसमें हमने स्टडी किया था डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज जो कि मेन एंजाइम है। इसके अलावा हमने डीएनए लाइगेज को स्टडी किया है। पहले हम एनसीईआरटी को अलग से करा रही हूँ मैं, बाद में डिटेल अलग से इसमें ऐड कर देंगे, वो भी मैं आपको कराऊंगी। पहले एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ो ताकि आपका बेस क्लियर हो जाए। तो देखो नेक्स्ट रिक्वायरमेंट अब आती है प्राइमर। तो प्राइमर क्यों चाहिए ये तो हमें पता चल ही गया था, प्राइमर क्यों चाहिए, रेप्लिकेशन इनिशिएशन के लिए। रेप्लिकेशन इनिशिएशन के लिए क्यों? क्योंकि डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज जो एंजाइम था वो इनिशिएट नहीं कर सकता। मतलब टेम्पलेट स्ट्रैंड हमारे पास है, उन टेम्पलेट स्ट्रैंड पे नए स्ट्रैंड को बनाने की शुरुआत नहीं कर सकता। शुरुआत के लिए हमेशा क्या चाहिएगा, प्राइमर। वो उसकी ड्रॉबैक थी। अब डीएनए जो होता है इसकी पोलैरिटी होती है, डीएनए डबल स्ट्रैंडेड होता है, एक स्ट्रैंड की पोलैरिटी होती है थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम और दूसरे स्ट्रैंड की पोलैरिटी होती है फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम। तो प्राइमर कब ऐड होता है? सबसे पहले जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए था जिसके दोनों स्ट्रैंड के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग थी, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग टूटती है और डीएनए के दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाते हैं। हाइड्रोजन बॉन्डिंग का टूटना, इसको हम कहते हैं मेल्टिंग ऑफ डीएनए या डीनेचुरेशन ऑफ डीएनए या separation of the two strands of DNA. ठीक है, तो सबसे पहले डीएनए के दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाते हैं, उसके बाद प्राइमर ऐड होगा किस पे, टेम्पलेट पे। लेकिन हमेशा ध्यान रखना प्राइमर बेटा कहाँ ऐड होता है, three prime end of template के कॉम्प्लीमेंट्री। जो भी टेम्पलेट, अब क्योंकि ये दोनों स्ट्रैंड टेम्पलेट का काम करेंगे तो इन दोनों स्ट्रैंड की जो टेम्पलेट है उसके थ्री प्राइम एंड के कॉम्प्लीमेंट्री अटैच होगा। थ्री प्राइम एंड के कॉम्प्लीमेंट्री क्यों अटैच होता है ये हम बार बार कर चुके हैं, दोबारा से मैं बता देती हूँ। क्योंकि नए स्ट्रैंड की सिंथेसिस हमेशा किस डायरेक्शन में होगी, फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम। तो नए स्ट्रैंड के फाइव प्राइम एंड पे, मतलब प्राइमर क्या बनाता है, न्यू स्ट्रैंड का फाइव प्राइम एंड बनाएगा।
उसको इनिशिएट करके देगा। इसका मतलब क्या है, देखो ये आपकी टेम्पलेट है, इसके कॉम्प्लीमेंट्री नया स्ट्रैंड बनना है, तो नया स्ट्रैंड का फाइव प्राइम एंड किधर होता है बेटा, टेम्पलेट का थ्री प्राइम। तो टेम्पलेट का थ्री प्राइम यहाँ है, इसका मतलब इसमें प्राइमर कहाँ अटैच होगा बेटा, यहाँ अटैच होगा। अब क्योंकि इसके कॉम्प्लीमेंट्री है तो पोलैरिटी क्या हो जाएगी, अपोजिट। इधर थ्री प्राइम एंड है तो इधर क्या बनेगा, फाइव प्राइम एंड। हमेशा ध्यान रखना, या तो हम कहेंगे प्राइमर कहाँ अटैच होगा, टेम्पलेट के थ्री प्राइम एंड के कॉम्प्लीमेंट्री, या हम बोलेंगे नए स्ट्रैंड के फाइव प्राइम एंड में। तो इस वाले डीएनए के टेम्पलेट में प्राइमर कहाँ ऐड होगा, यहाँ ऐड। इसमें ऊपर ऐड हुआ, इसमें नीचे की तरफ ऐड हुआ। क्यों? क्योंकि टेम्पलेट के थ्री प्राइम एंड के कॉम्प्लीमेंट्री क्या अटैच होगा, प्राइमर। क्यों? क्योंकि प्राइमर नए स्ट्रैंड का फाइव प्राइम एंड बनाएगा। क्या बनाएगा, फाइव प्राइम एंड। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, हमेशा प्राइमर क्या बनाता है, न्यू स्ट्रैंड का फाइव प्राइम एंड बनाता है। तो ये था आपका प्राइमर के बारे में। अब नेक्स्ट रिक्वायरमेंट आती है origin of replication. Origin of replication. Origin of replication को हम शॉर्ट में बेटा ओराई कहते हैं। क्या कहते हैं? ओराई। बेटा एक से ध्यान देना, डीएनए हमारा या तो लीनियर होगा, मतलब दोनों एंड ओपन होंगे, या सर्कुलर होगा। ठीक है, तो ये क्या कह रहे हैं, अब इस डीएनए को रेप्लिकेशन शुरू करनी है। तो बेटा रेप्लिकेशन की शुरुआत कहीं से भी नहीं हो सकती है। Replication does not initiate randomly, doesn't initiate randomly. Replication randomly initiate नहीं हो सकता है, ठीक है, किसी भी प्लेस पे नहीं हो सकता है। रेप्लिकेशन का इनिशिएशन एक स्पेसिफिक पॉइंट पे होता है और उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, ओराई। तो ओराई क्या है? It is that region in DNA, it is that region in DNA from where, from where replication initiated.
जिस रीजन से रेप्लिकेशन क्या होती है, इनिशिएट होती है। मतलब जिस रीजन से रेप्लिकेशन इनिशिएट होगी उस रीजन को हम क्या कहते हैं, ओराई। मतलब यहाँ से डीएनए रेप्लिकेशन करना शुरू करेगा, ये चीज़ ध्यान रखना। हालांकि एक बार ओराई से रेप्लिकेशन इनिशिएट होगी तो पूरा का पूरा जीनोम एक साथ रेप्लिकेट करता है। रेप्लिकेशन में एक बार रेप्लिकेट इनिशिएट हो जाए, रेप्लिकेशन की शुरुआत हो जाए, तो वो पूरा डीएनए एक साथ ही रेप्लिकेट होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। अब ओराई से ही रेप्लिकेशन इनिशिएट क्यों होता है, उसका कारण क्या होता है? तो उसका कारण क्या होता है, क्योंकि ओराई जो रीजन होता है वो 80 कंटेंट में रिच होता है। किसमें रिच होता है? 80। 80 मतलब एडेनिन थाइमिन कंटेंट में रिच होता है। ठीक है, इससे क्या होगा, आपको पता है ए और टी के बीच में डबल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, जबकि जी और सी के बीच में ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। तो किस बॉन्ड को तोड़ना आसान है, डबल बॉन्ड को या ट्रिपल बॉन्ड को? तो डबल बॉन्ड आसानी से टूट जाएगा, तो आसानी से टूट जाएगा तो डीएनए के दोनों स्ट्रैंड वहां पे इजीली सेपरेट हो जाएंगे। अब क्योंकि ओराई जो रीजन होता है वो 80 कंटेंट में रिच होता है, तो वहां पे डीएनए की मेल्टिंग करना क्या है, एफिशिएंट है सेल के लिए, क्योंकि उसके लिए एनर्जी क्या चाहिए, कम चाहिए। ठीक है, तो वो 80 कंटेंट में रिच होता है, इसीलिए डीएनए की शुरू रेप्लिकेशन की जो शुरुआत होती है वो हमेशा कहाँ से होती है, ओराई से। ठीक है, अब ओराई से ही रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है जो एनसीईआरटी ने दिया हुआ है। वो क्वेश्चन क्या है, why vectors are used for recombinant DNA technology. Recombinant DNA के जो प्रोसीजर्स होते हैं उनके अंदर हम वेक्टर को क्यों यूज करते हैं? या फिर एक और क्वेश्चन इसी से रिलेटेड आ सकता है, a piece of DNA, a piece of DNA if needed to be propagated, to be propagated during recombinant DNA procedure, rDNA procedure, require a vector. Why?
ये क्या कहना चाह रहा है, अगर हमें किसी डीएनए के पीस को, मतलब डीएनए के एक छोटे से फ्रेगमेंट को प्रोपेगेट कराना है, ठीक है, प्रोपेगेशन का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, किसके अंदर, आरडीएनए प्रोसीजर में, तो उसके लिए हमें एक वेक्टर चाहिए। बेटा इस चीज़ को समझने के लिए मैं आपको थोड़ा सा आरडीएनए टेक्नोलॉजी के बारे में बताती हूँ। तो आरडीएनए टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, किसी भी स्पीसीज का, मान लो ये एक स्पीसीज है और ये है आपका प्लांट, ये प्लांट का डीएनए है। अब प्लांट आपका डिजीज रेजिस्टेंट नहीं है, आपको इसको एक पर्टिकुलर डिजीज के लिए क्या बनाना है, रेजिस्टेंट बनाना है। एक पर्टिकुलर डिजीज के लिए आपको इसको क्या बनाना है, रेजिस्टेंट बनाना है। तो हम डिजीज रेजिस्टेंट इसको कैसे बनाएं? अगर किसी इसी प्लांट की किसी दूसरी स्पीसीज में ये करेक्टर होता तो हम ब्रीडिंग करा देते, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन, लेकिन ऐसा है नहीं, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्पीसीज बैरियर को तोड़ना पड़ेगा। तो हम किसी और स्पीसीज को ढूंढेंगे जिसके अंदर डिजीज रेजिस्टेंट जीन हो। तो मान लो वो एक स्पीसीज है बैक्टीरिया। अब बैक्टीरिया का ये पूरा जीनोम है, पूरा डीएनए कंटेंट है। अब क्योंकि ये बैक्टीरिया का पूरा डीएनए कंटेंट है तो इसका वो सेगमेंट हम ढूंढेंगे जो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, डिजीज रेजिस्टेंस के लिए, ठीक है। तो इस सेगमेंट को हम इससे सेपरेट करेंगे। अब इस सेगमेंट को हमें किस में इंसर्ट करना है, इस प्लांट के जीनोम में इंसर्ट करना है। लेकिन उसको इंसर्ट करने के लिए बेटा हम यूज़ करते हैं एक वेक्टर। वेक्टर मतलब कैरियर, ठीक है। अब वेक्टर हम क्यों यूज़ करते हैं, उसका कारण क्या है? एक तो वेक्टर कैरियर का काम करेगा, तो वेक्टर जो है वो एक तो कैरियर का काम कर रहा है, इसको लेके जाएगा। दूसरा क्या है बेटा, इस डीएनए को प्लांट में जाकर के अपनी मल्टीपल कॉपी बनानी है। लेकिन जैसा कि हमने यहाँ पे पढ़ा, रेप्ली मल्टीप्लाई तो तभी करेगा जब इसका रेप्लिकेशन होगा, और रेप्लिकेशन की शुरुआत होती है ओराई से। लेकिन मान लो इस डीएनए का यहाँ पे ओराई है, अब हमने पूरा जीनोम तो लिया नहीं, हमने तो सिर्फ इसका कौन सा पार्ट लिया ये, तो इसका ओराई तो हमें हमारे पास है ही नहीं। अब इसका ओराई नहीं है तो इसका रेप्लिकेशन इनिशिएट कैसे होगा, तो हम इसको कैसे रेप्लिकेट कराएं? तो हमने क्या कर दिया, इस डीएनए फ्रेगमेंट को वेक्टर में इंसर्ट करा दिया। जब हमने इसको वेक्टर में इंसर्ट करा दिया तो इससे क्या फ़ायदा मिला बेटा, इससे फ़ायदा ये मिला कि वेक्टर का जो ओराई है वो जब वहाँ से रेप्लिकेशन इनिशिएट करेगा तो अपने डीएनए के साथ साथ किसका भी मल्टीप्लिकेशन करा देगा, बैक्टीरिया के डीएनए का। लेकिन ये मल्टीप्लिकेशन कब करेगा वेक्टर? जब इसको होस्ट मिलेगा। इसका मतलब जब इसको हम प्लांट होस्ट सेल में ऐड कर देंगे तो वेक्टर जो है अपने डीएनए के साथ साथ किसका भी मल्टीप्लिकेशन करा देगा, बैक्टीरिया के डीएनए का। ठीक है, तो यहाँ पे भी जो आरडीएनए टेक्नोलॉजी में हम वेक्टर यूज़ कर रहे हैं किसी भी पीस ऑफ डीएनए को इंसर्ट करने के लिए, मल्टीप्लाई कराने के लिए, तो वो क्यों यूज़ कर रहे हैं? क्योंकि वेक्टर उसको एक ओराई प्रोवाइड करा रहा है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। कैसे? इस डीएनए को हमें वेक्टर में इंसर्ट करना है, तो वेक्टर में इंसर्ट करेंगे तो जब ये वेक्टर अपने जीनोम को मल्टीप्लाई करेगा तो साथ में किसको मल्टीप्लाई कर देगा, आपके बैक्टीरिया के डीएनए को। ठीक है, तो यहाँ पे कारण क्या है इसका कि ये क्यों चाहिए हमें, तो उसका रीज़न है क्योंकि ये ओराई प्रोवाइड कराता है। क्या प्रोवाइड करता है? ORI, origin of replication provide करता है। ठीक है बेटा, समझ आया ये question? Why vectors are use for R DNA procedure, recombinant DNA procedure के लिए वेक्टर क्यों चाहिए, तो उसका कारण क्या है? या किसी भी पीस ऑफ डीएनए को अगर हमें प्रोपगेट करना हो, मल्टीप्लाई कराना हो, तो भी हमें वेक्टर चाहिए होता है। तो उसका कारण क्या है? क्योंकि वेक्टर क्या प्रोवाइड करेगा, ओराई प्रोवाइड करेगा, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। क्लियर है? अब हम चलते हैं लास्ट रिक्वायरमेंट की तरफ जो कि इंपॉर्टेंट है। और लास्ट रिक्वायरमेंट हमारी क्या है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट। अब सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट क्यों है और ये है क्या। तो सबसे पहले तो हम डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड बनाते हैं। डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड मतलब डीऑक्सी राइबोज शुगर लिया और उसके ऊपर कोई नाइट्रोजनस बेस अटैच करा दिया। ठीक है, ये आपका क्या बन गया, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड। अब हमें इसके ऊपर ट्राइफॉस्फेट मतलब तीन फॉस्फेट अटैच कराने हैं। तो तीन फॉस्फेट कैसे करेंगे? सबसे पहले तो हमने एक फॉस्फेट अटैच किया। अब बेटा जब इसके ऊपर एक फॉस्फेट अटैच हो जाता है तब ये बनता है न्यूक्लियोटाइड।
क्या बनता है? न्यूक्लियोटाइड। लेकिन हम क्या बोल रहे हैं? न्यूक्लियोसाइड। तो न्यूक्लियोसाइड क्या है? सिर्फ डीऑक्सी राइबो शुगर और आपका नाइट्रोजनस बेस, ये क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोसाइड। ध्यान रखना, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अब हमें इसके ऊपर तीन फॉस्फेट बाइंड कराने हैं, तो एक फॉस्फेट हमने पहले ही बाइंड करा दिया, दूसरा इसी फॉस्फेट पे करा देंगे और तीसरा इसी फॉस्फेट पे बाइंड करा देंगे। तो ये आपका बनता है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट। अब ध्यान से देखना, इसने डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट क्यों लिखा, राइबो न्यूक्लियोटाइड क्यों नहीं लिखा? तो बेटा ध्यान से देखना, यहाँ पर तीन फॉस्फेट है। अगर आप राइबो न्यूक्लियोटाइड बोलते तो न्यूक्लियोटाइड तो इतना पार्ट बनता, नीचे वाला पार्ट। तो न्यूक्लियोटाइड बनने के बाद तो सिर्फ दो ही फॉस्फेट आपके बचे हैं। इसका मतलब अगर आप लिखते हो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोटाइड तो आपको बाईफॉस्फेट बचेगा। क्या बचेगा? बाईफॉस्फेट। तो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट का मतलब है फिफ्थ कार्बन पे तीन फॉस्फेट है, एक फॉस्फेट अटैच होगा तो न्यूक्लियोटाइड बनेगा, उसके अलावा दो फॉस्फेट और अटैच है। बेटा ये जो दो फॉस्फेट अटैच है इसके बॉन्ड को मैंने ऐसे दिखाया है, क्यों दिखाया है? इसको स्ट्रेट दिखाया है क्योंकि ये जो टर्मिनल टू फॉस्फेट ग्रुप है, they are high energy phosphate group. ये क्या है? हाई एनर्जी फॉस्फेट ग्रुप है। अब हम रेप्लिकेशन कर रहे हैं तो हमें क्या चाहिए बेटा? न्यूक्लियोटाइड चाहिए था, लेकिन हम यूज क्या कर रहे हैं? Nucleoside triphosphate. हमें चाहिए तो सिर्फ इतना, ध्यान से देखो, हमें चाहिए क्या? ये चाहिए। तो फिर ये दो फॉस्फेट किस लिए हमने लिए? तो इसका कारण क्या है कि ये जो टर्मिनल टू फॉस्फेट है ये हाई एनर्जी फॉस्फेट ग्रुप है। अब हमें चाहिए न्यूक्लियोटाइड। अब इसको निकालने के लिए हमें ये दो फॉस्फेट हटाने पड़ेंगे, और जब हम इन टर्मिनल टू फॉस्फेट को रिमूव करते हैं तो लार्ज अमाउंट में एनर्जी प्रोड्यूस होती है। और ये एनर्जी किस लिए चाहिए? न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमराइजेशन के लिए चाहिए। किसके लिए चाहिए? न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमराइजेशन के लिए चाहिए। एक न्यूक्लियोटाइड को दूसरे न्यूक्लियोटाइड से अटैच करके पूरी पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन चाहिए। आपके पास टेम्पलेट है, ठीक है, टेम्पलेट ऑलरेडी हमारे पास है, तो उस कॉम्प्लीमेंट्री रूल के अकॉर्डिंग इसके अपोजिट न्यूक्लियोटाइड ऐड होते जाएंगे। क्या ऐड होते जाएंगे? न्यूक्लियोटाइड। लेकिन इन न्यूक्लियोटाइड को हमें फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड से अटैच भी करना है ताकि पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन बन जाए, पॉलीमराइजेशन इसका हो जाए। तो वो किस, उसके लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। और वो पॉलीमराइजेशन के लिए एनर्जी कौन देगा? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट के टर्मिनल टू फॉस्फेट ग्रुप देंगे।
तो बेटा ये बोर्ड एग्जाम में एक क्वेश्चन आया हुआ है कि डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट जो है ये ड्यूअल रोल प्ले करता है, ड्यूअल फंक्शन शो करता है। ड्यूअल मतलब दो, दो कैसे? एक तो it act as a substrate, नए स्ट्रैंड को बनाने के लिए न्यूक्लियोटाइड चाहिए, और वो न्यूक्लियोटाइड किससे मिलेंगे? इसी से मिलेंगे। कैसे? दो फॉस्फेट को हटा के, जो बाकी बचा वो किसका काम करेगा? सबस्ट्रेट का। सबस्ट्रेट किस लिए चाहिए? न्यू स्ट्रैंड की फॉर्मेशन के लिए चाहिए। और दूसरा इसका रोल क्या है? It provide energy for polymerization reaction. It provide energy for polymerization reaction. Polymerization reaction के लिए एनर्जी देता है, और वो एनर्जी कहाँ से आएगी बेटा? इसके टर्मिनल टू फॉस्फेट से। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट जो है, इसके पास जो टर्मिनल टू फॉस्फेट है वो हमें क्या देंगे? लार्ज अमाउंट में एनर्जी देंगे। ठीक है, तो ये थी आज की रिक्वायरमेंट, आज का लेक्चर। इससे आगे हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे बेटा। Thank you.